दोस्तो 27 अगस्त को एक नहा इंट्री लेबल स्मार्टफोन शाओमी के तरफ से लॉंच होने जा रहा है रेड्मी 9 खबर यह है कि ये रेड्मी 9 दोस्तो मलेशिया में जो जून में लॉंच हुआ था रेड्मी 9C उसी का दोस्तो री ब्रांडिट वर्जान है जो इंडिया में रेड्मी 9 के नाम से लॉंच हो रहा है उसके साथ में ज्यादा मैच करता है दोस्तो Redmi 9C camera module आप देख सकते हैं teaser में जो दिखाए गया है दोस्तो तो बिना देरी के दोस्तो कर लेते हैं इस phone को unbox और देख लेते हैं कि Redmi 9 में आपको क्या मिलने वाला है दोस्तो ये है हमारा phone का box जिस पर कि आपको सामनी की तरफ phone की design साथ में आपको Redmi 9C की branding दोनों साइड में और पीछे की तरफ IMEI number के साथ में दूसरे कुछ details के साथ में मिल जाएगा आई बाकी दोस्तो ऐसा कुछ भी नहीं है box पर सीधे फटाफट से कर लेते हैं दोस्तो इसको open ताकि आपको अंदर का phone दिखाए जा सके कि आखिर वो कैसा है तो दोस्तो रैपिंग कर ली हमने remove और box कर लेते हैं दोस्तो फटाफट से open तो box open होते ही दोस्तो कुछ इस तरह से phone आपको उपर रखा हुआ मिल जाएगा बाकी की phones में ज्यादा दोस्तो आजकल ऐसा आ रहा है कि phone बीच में होता है और आपको ऊपर की तरफ एक और box मिल जाता है जिसमें आपको sim eject tool वगरे जैसी चीज़ें मिल जाती है लेकिर phone इसमें ऊपर ही रखा हुआ दोस्तो इसको रखते हैं मिल जाएगी उसके लाबब box के अंदर दोस्तो यह है आपका charging adapter जो की आ रहा है दोस्तो 10 watt की charging support के साथ यानि की phone आपका 10 watt की charging support करेगा उसके लाबब दोस्तो यहाँ पर आपको यह charging cable मिल जाती है जो की C type नहीं है दोस्तो अब इसको रख देते हैं साइड में दोस्तो और box में कुछ भी नहीं फटा फट से निकालते हैं में अपने phone को बाहर क्योंकि यह ही है सबसे important चीज़ दोस्तो phone जो है वो कुछ बड़ा size में लग रहा है display दोस्तो entry level phone में आजकल display अगर इतनी मिल रही है तो आप समझ लीजे कि कमाल है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि front side पे आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है triple rear camera 13 megapixel AI के साथ में है उसके लाबा front selfie camera 5 megapixel का 6.53 inch की HD plus dot drop display है दोस्तो उसके लाबा 5000 mh की बैटरी है और साथ में media tech helio g35 process हा रहा है इसलिए 27 star को launch होने वाला है तो आपको हम पहले ही दिखा जेते हैं यहाँ पर दोस्तो पीछे के तरफ यह module है square type में जहाँ पर कि आपको triple camera मिल रहा है साथ में flash light भी है दोस्तो कमाल की बात है कि इस range में आपको AI camera मिल रहा है पीछे के तरफ rear fingerprint sensor है और sensor की जो जगा है दोस् दोस्तो फटाबट से remove ताकि आपको पीछे की full back दोस्तो दिखाई जा सके तो यह orange color में दोस्तो आपको दिखाई दे रहा हो और यहाँ पर कुछ patterns आपको दिखाई देंगे दोस्तो जो की gradient look आपको देंगे जादा नहीं है दोस्तो अगर हम touch करते है phone को पीछे से तो feel आप आपको डिस्प्ले के proper तरीके से दिखाई जा सके दोस्तो डिस्प्ले कुछ इस तरह के यहाँ पर water drop नोच भी आपको दिखाई दे रही हूँ को फटावट side में दिखा देते हैं दोस्तो यहाँ पर power आपको की मिल रहा है उसके अलाबा आपको volume rocker मिल रहा है और side में दोस कि तो इसमें कुछ भी नहीं है दोस्तो secondary आपको microphone इसमें नहीं मिल रहा है तो फटावट से phone को कर लेते हैं दोस्तो बूट और जब तक बूट होता है दोस्तो तब तक इसके बारे में जान लेते हैं कि phone में आखिर और भी इसके इलाबा दोस्तो क्या क्या मिल रहा है तो द जो UI है दोस्तों उसको enhance करेगा आपको नया experience देगा तो इसके साथ साथ दोस्तों आपको बदा देगी फोन Android 10 पर काम कर रहा है 5000 mh की बैटरी तो है दोस्तों डिस्प्ले रिजॉलुशन के अगर बात करें तो यह 720 x 1600 पिक्सल रिजॉलुशन है इसमें दोस्तों डिस्प्ले की density के बात करें तो आपको 276 ppi density मिलेगी डिस्प्ले यह दोस्तों IPS LCD डिस्प्ले है तो दोस्तों फोन होगा इस्टार्ट और इसका front home page जो है दोस्तों वो कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है क्योंकि phone के अंदर मिल रहा है अगर इसके touch की बात करें तो दोस्तों उतना smooth नहीं है जितना की smooth होना चाहिए लेकिन फिर भी इस price range में अगर entry level phone की बात करते हैं तो दोस्तों यह इतना touch भी आप use कर सकते हैं perfectly ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा time ले रहा है लेकिन हाँ उतना ज़्यादा जो कि अगर आप एक premium mid range smartphone use कर रहे हैं तो आपकी जो एक आदत होगी वहाँ पर touch को use करने की वैसा experience आपको नहीं मिलेगा थोड़ा सा आपको habitat होने में थोड़ा वक्त लगेगा आपको इसके स आते हैं अब देख लेते हैं कि fingerprint lock कैसे काम करता है दोस्तों कितना smoothly काम कर रहा है तो यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा इसमें भी time लगेगा कि phone lock unlock करने में fingerprint से तो दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा समय लग सकता है कुछ second का क्योंकि यह जो fingerprint reader है वो उतना अगर हम किसी macro sensor का यूज़ करना चाते हैं तो उसमें भी आपको इसमें clarity दोस्तों देखने को मिल जाएगी अगर हम फोटो यहाँ पर लेते हैं इस flower pot का तो दोस्तों आप इसको भी देख सकते हैं कि किस तरह की clarity आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है साथ में दोस्तों इ किलिक की गई कुछ selfies और night mode की pictures दोस्तों आप इसकी image quality को justify खुद ही कर सकते हैं इन images के साथ में अब दोस्तों जैसा कि phone में 2GB की RAM है लेकिन साथ में processor आपको media tech Helio G35 मिल रहा है जिससे कि phone आपको game खेलने में तो बहतर performance दे सकता है लेकिन इसमें आपको high graphics वाले ज्यादा लो 4GB तो चाहिए ही चाहिए ताकि आपके phone बहतर तरीके से PUBG के graphics को आपके सामने produce कर सके आप बहतर तरीके से उसका experience ले सके हाला कि आप इसमें जो छोटे games हैं जो इसमें pre-installed है उसको आप बहतर तरीके से खेल सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर आपको कुछ experience दिखा देता तो आप अगली वीडियो में हम बात करेंगे इसके durability की बहाला कि यह एंट्रिलेबिल फोन है लेकिन फिर भी हमें durability टेस्ट इसका color टेस्ट दोस्तों scratches वगरा यह सब चीज़े तो जाननी चाहिए phone खरीदने से पहले तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे इन सभी कीजिए कैसे लगी दोस्तों नीचे कमाइंड बॉक्स मताना बिल्कुल भूली का बागी दोस्तों अपना खया लखिये जोड़े रिमेडिशनल साथ हिंदुस्तान संदा बाद